और लेजे तस्वीरे आपको दिखा रहे हैं मुख्यमंत्री योगी आधितनाथ के पहुँचने की मुख्यमंत्री योगी आधितनाथ पहुँच चुके हैं हात्रस उसी अस्पताल में जहां पर गायलों का इस समय इलाज जारी है हमारे सहयोगी जो जानकारी दे रहे हैं उसके मताबिक गायल इस समय खत्रे की स्थिति से बाहर हैं यह तस्वीरे आप जो देख रहे हैं अब यहां से यह जो हैली पैड जहां पर उनका चौपर उत्रा है अब यहां से यह कारवा जो है अस्पताल की तरफ कूछ करेगा बहराल बहुत जरूरी हो जाता है यह जानना के आखिरकार यह जो 121 लोगों ने अपनी जान गवाई हैं इनका आखिरकार हत्यारा कौन है कई लोग अब जियांच के दाएरे में आ चुके हैं कई बड़े सवाल जो हैं यहां पर खड़े हो जाते हैं इस घटना करम के बाद इनी सवालों के जवाब जानने के लिए मुक्यमंतरी योगी आजितिनात आप कह सकते हैं पहुंच चुक हैं जहां पर अब से थोड़ी दिर के बाद मुक्यमंतरी पहुंच जाएंगे और यह दुखद हाथसा जैसे ही साथसे की जानकारी मुक्यमंतरी को मेली उन्होंने ततपरता दिखाते हुए अधिकारियों को रवाना कर दिया और सक्त निर्देश दिये कि जैसे जितना साल में भर्ती कराया जाए उतनी ही तेजी से काम किया जाए मुँ में मिट्टी भरगी तो वो सांस नहीं ले पाए तो बड़ा दर्दनाक मामला हुआ है और दोसी के खिलाब कारवे होनी चाहिए मेरी यह मानना है कि आयोजक और अनुमति परदान करता है और जिला परसासन देखे यह सीधा सीधा डीम सेस्पी इस जिम्मेदारी से ब कई राजियों के लोग इसमें शामिल थे और साथी बाबा पर भी सवाल उठ रहे हैं जो वहां पर कारिकम करने आये थे जो वक्ता थे उनके जो सेवादार थे उन्होंने भी जो लोग घायल थे इस्तानी लोगों को मदद नहीं पहुझाने दी देखे बाबा पर तो सबसे जादा सवाल है यह देश सादू संतों का देश है सूफियों का देश है इस देश में सादू संत का सम्मान सब करते हैं सूफी का सम्मान करते हैं और उसकी आड में बहुत बाबा पैदा हो गया है मैं नहीं जानता है कोन बाबा है और चुकि इन का संवान करते हैं सरद्दा रखते हैं नहीं समाजवादी पार्टी के नेता हैं जिनका हम सुना रहे हैं अपराबा पर जो यहां और दूसरा उन्होंने DM और SSP पर भी सवाल खड़े कर दिये हैं। उनकी भूमिका को भी वो ले आए हैं जाच के दाएरे में। सत्संग, प्रवचन या को सना था, उसका सेफ रूम ही सामने बना, मैं अपने कैमराबन रवी से कहूंगा, सेफ रूम दिखाईए, उनके लिए पूरा बनाया गया था, और उसके बाद, जिस कुरसी पर बताते हैं बैठने के बाद, देखें मैं उस कुरसी पर बैठ रहा हू यहां उपर बुलाए गए, इस मंच पर और उनको आश्रवाद दिया, उन्होंने इनसे धूल ली चनोगे, और इसी रास्ते के मादम से, देखें, मैं अपने कैमराबन रवी से कहूंगा, कि आप इस तरफ आईए देखें, यह वो रास्ता है, जहां से होते हुए, यह पूरा रास्ता दलदल में तप्दील हो चुका है, यहां उनकी पॉटिकों में यह गारी खड़ी की गई थी, इस गारियां, यहां सिर्फ तीन गारियां खड़ी की थी, बाकी गारियां 28 से 30 गारियां उस तरफ लगी थी, यह रास्ता उनके लिए स्पेशली 15 दिन की मशकत सब्सक्राइब और यहीं से लोगों से कुछ लोगों से मुलाकात की कुछ लोगों ने यहां उनके पैर्च हुए और जैसे कि अलग से वेटिंग हॉल में मुख्य पॉइंट पर खड़े हुए हैं अमित गंजु जहां पर यह सत्संग चल रहा था जहां वहां पर चूर्ठ पर यह जो बाबा कि नाम से जो यह शक्त जाने जाते हैं जो सत्संग कर रहे थे हों यहां पर बैटके सत्संग कर रहे थे लिकिन बहुत बड़ी बात यह कि जो पंडाल इसमें पानी से भरा हुआ है जहां पर खचा खच का लोग बन्हों वी एम जड़ाई